साल दो हज़ार चौबीस में बॉलीवुड की कई बड़ी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचाने वाली हैं। इनमें से कुछ तो रिलीज के महीनों पहले ही मार्केट में अपना दबदबा बनाने लगी हैं। नमस्कार, मैं अदिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the nagari media. जनवरी से लेकर फरवरी तक दो बड़ी फिल्में थिएटर्स में दस्तक दे चुकी हैं। इनमें से ऋतिक रोशन की फाइटर और शाहिद कपूर और कृति सनैन की तेरी बातों में उलझा जिया शामिल हैं। आने वाले वक्त में और कई फिल्में थिएटर्स पर धमाका मचाने के लिए तैयार हैं। इनमें से सबसे ज्यादा चर्चा अक्षय कुमार और अजय देवगन की फिल्मों को लेकर हो रही है। साल दो हज़ार चौबीस की बड़ी अपकमिंग फिल्मों के बारे में चलिए जानते हैं और उनकी लिस्ट पर नजर भी डालते हैं। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं योद्धा मूवी की। सिद्धार्थ मल्होत्रा स्टार योद्धा का हाल ही में पोस्टर रिलीज किया गया। ये इवेंट बेहद ही अलग था क्योंकि पोस्टर को चॉपर और पैराशूट के साथ हवा में जारी किया गया था। फिल्म की रिलीज डेट में अब तक कई बार बदलाव किया जा चुका है। हालांकि अब योद्धा आखिरकार पंद्रह मार्च को थिएटर्स में रिलीज हो रही है। इसके साथ ही धर्मा प्रोडक्शन के बैनर तले बनी इस फिल्म का डायरेक्शन सागर और पुष्कर ओझा ने किया है। इसके साथ ही बड़े मियां और छोटे मियां अक्षय कुमार और टाइगर श्रॉफ स्टार ये फिल्म बीते साल से खबरों में बनी हुई है। फिल्म में एक्शन के साथ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी तड़का शामिल किया गया। ये फिल्म नाइनटीन नाइंटी एट में आई थी, जो गोविंदा और Amitabh Bachchan star superhit film Bade Miyan और Chote Miyan का रीमेक है। इस वजह से फिल्म लगातार खबरों में बनी हुई थी। बी एम सी एच का डायरेक्शन अली अब्बास ने किया है। फिल्म इस साल ग्यारह अप्रैल को रिलीज होगी। इसके साथ ही सिंघम अगेन रोहित शेट्टी के कॉप्स यूनिवर्स की लाखों फैंस हैं। अब तक वो सिंघम और सिंघम रिटर्न और सूर्यवंशी जैसी हिट फिल्में दे चुके हैं। उनके कॉप यूनिवर्स की अगली फिल्म सिंघम अगेन है, जिसकी शूटिंग जोरों से चल रही है। अजय देवगन स्टार इस फिल्म ने अभी से मार्केट में अपनी पकड़ बना ली है। इस फिल्म में टाइगर श्रॉफ, रणवीर सिंह और अर्जुन कपूर भी शामिल हैं। इसके साथ ही स्त्री टू साल दो हज़ार अठारह में स्त्री हॉरर और कॉमेडी का डोज एक साथ लेकर आई थी। फिल्म को खूब प्यार भी मिला था। फैंस इसके सीक्वल का इंतजार कर रहे हैं। राजकुमार राव और श्रद्धा कपूर, पंकज त्रिपाठी और अभिषेक बनर्जी स्टार स्त्री टू इस साल तीस अगस्त को रिलीज होगी। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे न्यूज अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the nagari media के साथ। धन्यवाद।